सब्सक्राइब करिए HiFi Study channel को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi Study में। दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली वो आप सभी के पेपर के दृष्टि के लिए बहुत ज़्यादा जबरदस्त होने वाली है। हम लोग कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन देखने की कोशिश करेंगे। इसमें हम आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे और बहुत ही कम समय में हम ज़्यादा क्वेश्चन लेकर चलेंगे, ठीक है ना। तो क्वेश्चनों को आराम से देखिएगा आप लोग, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन होने वाले। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि संविधान के अनुच्छेद इक्कीस का के एक के भाग के थर्ड के अंतर्गत मूल अधिकार में क्या निहित है, दो हज़ार उन्नीस में पूछा भी गया, ठीक है ना साथियों। बहुत जबरदस्त प्रारंभिक शिक्षा जो कि आपका पेपर कितने टाइम से होता है साथियों, दो बजे से पेपर होता है, पचास नंबर का पेपर होगा, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा कि अनुच्छेद इक्कीस का ए संविधान के भाग तृतीय के अंतर्गत मूल अधिकार में निहित राज्य को छह से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध करानी होगी और यह राज्य द्वारा निर्धारित कानून के अंतर्गत होगा। दूसरा हमारा हो जाएगा कि संविधान की धारा उनतीस का सेकंड में क्या प्रावधान है, ठीक है ना, क्या प्रावधान है इसमें। तो यहां पर साथियों हो जाएगा कि धारा उनतीस का सेकंड राज्य द्वारा पोषित राज्य या राज्य निधि से सहायता प्राप्त करने वाली किसी संस्था में किसी नागरिक को केवल धर्म, जाति, प्रजाति, जाति, भाषा या इनमें से किसी एक के आधार पर प्रवेश देने से नहीं रोका जाएगा। तीसरा हमारा प्रश्न हो जाएगा कि धारा पैंतालीस के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण या सार्वभौमिक हेतु क्या कहा गया है। तो धारा पैंतालीस राज्य के इस संविधान के लागू होने के समय से दस वर्ष के अंतर्गत सभी बच्चों के लिए जब तक वे चौदह वर्ष के नहीं हो जाते निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का प्रयास करेगा। अगला यहाँ पर प्रश्न हो जाएगा दोस्तों, चौथा चौथा नंबर प्रश्न हो जाएगा, फोर्थ नंबर पॉइंट हमारा फोर्थ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि बाल अधिकारों की घोषणा कब और किसके द्वारा की गई। तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने बालकों के अधिकारों की घोषणा बीस नवंबर उन्नीस सौ अस्सी को इस उन्नीस सौ अस्सी में की और इस घोषणा का मूल उद्देश्य विश्व के समस्त बालकों हेतु मूलभूत मानवीय अधिकारों को सुनिश्चित करना था। भारत सरकार इस घोषणा को ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को स्वीकार किया गया था। इसकी जो अधिकार की घोषणा हुई थी ये बीस नवंबर उन्नीस सौ अस्सी को हुई थी, उसके बाद ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को स्वीकार किया भारत सरकार ने इसको। अगला प्रश्न यहाँ पर है कि बाल अधिकारों के प्रमुख चार बिंदु बताइए। तो बाल बाल अधिकारों के प्रमुख चार बिंदु कौन कौन से? जो पहला हो जाएगा बच्चों को जन्म के बाद पंजीकरण और राष्ट्रीयता प्रदान करने का अधिकार। दूसरा हो जाएगा प्रत्येक बच्चे को अपनी राष्ट्रीयता, नाम एवं पारिवारिक नाम बनाए रखने का अधिकार। तीसरा हो जाएगा बच्चों के माता पिता की इच्छा के विरुद्ध अलग ना करना। चौथा नंबर हो जाएगा माता पिता अथवा परिवार से पुनः एकीकरण और संबंध बनाने का अधिकार या बनाए रखने का अधिकार। अगला हमारा प्रश्न छह नंबर प्रश्न होता है, जबरदस्त क्वेश्चन इस वीडियो में हम लोग देखेंगे दोस्तों, विद्यालयों में किस प्रकार की शिक्षा दी जानी चाहिए जिससे विद्यार्थियों में सभी धर्मों के प्रति आदर विकसित हो सके। दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया, जबरदस्त क्वेश्चन है कि विद्यालयों में पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से नैतिक शिक्षा दी जानी चाहिए ताकि उनके अंदर यह भाव उत्पन्न हो सके कि सभी धर्मों का आदर एवं सम्मान करना चाहिए, सभी धर्मों की अच्छी बातों को ग्रहण करना चाहिए, परस्पर सहयोग, सहकारिता, प्रेम, विश्वास तथा प्रत्येक व्यक्ति के धर्मों, विचारों, आस्थाओं, विश्वासों का सम्मान करने की विश्व बंधुत्व की भावना की जा सकती है। अगला हो जाएगा सात नंबर हमारा हो जाएगा कि बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ के अनुसार शिक्षा का व्यय भार कौन वहन करेगा। तो शिक्षा का जो व्यय भार है, ये आपका क्वेश्चन बहुविकल्पी में पूछा गया था, ठीक है ना। तो कौन इसको वहन करेगा, वो केंद्र और राज्य सरकार संयुक्त रूप से इसको वहन करेंगे, दोनों सरकारें देखेंगे, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे फिर राज्य सरकार हो। अगला हो जाएगा यहाँ पर कि बाल शिक्षा अधिकार के अंतर्गत निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराने पर सरकारी व्यय प्रतिवर्ष कितना बढ़ेगा। तो सरकारी व्यय जो है वो प्रतिवर्ष बारह हजार करोड़ बढ़ेगा, ठीक है ना, बारह हजार करोड़ यहाँ पर बढ़ेगा। अगला हमारा प्रश्न हो जाएगा कि बाल अधिकार बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम के अंदर क्या निजी ट्यूशन की छूट रखी गई है। दो हज़ार पंद्रह और उन्नीस में दोनों में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहां पर हो जाएगा दोस्तों कि सरकारी स्कूलों में गुणवत्ता युक्त शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए कई प्रावधान किए गए हैं। शिक्षकों को निजी ट्यूशन चलाने की छूट नहीं है, साथ ही <coughs> शिक्षकों को गैर शिक्षक गैर शिक्षण गतिविधियों में भी शामिल करने से रोका जाएगा। अगला दस नंबर प्रश्न हो जाएगा कि बाल शिक्षा अधिकार कानून को लागू करने हेतु प्रदेश में कितने प्राथमिक स्कूल तथा कितने उच्च विद्यालय या उच्च प्राथमिक विद्यालय चाहिए, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों हो जाएगा कि उत्तर में हो जाएगा कि प्रदेश सरकार प्रदेश में शिक्षा के कानून या शिक्षा के अधिकार कानून को लागू करने के लिए पैंतालीस छियानवे नए प्राथमिक स्कूल और तेईस उनचास नए उच्च प्राथमिक विद्यालय व अन्य सुविधाओं का विकास करना होगा, जिसका अनुमानित खर्च जो होगा वो अड़तीस सौ करोड़ होगा। अगला हमारा प्रश्न हो जाएगा कि सर्व सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत इकतीस मार्च दो हज़ार नौ में कुल कितना व्यय हुआ। तो सभी को बुनियादी शिक्षा के दायरे में लाने के लिए प्रदेश में सन दो हज़ार एक और दो हज़ार दो में सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत हुई थी और इस अधि इस अधिनियम के अंतर्गत इकतीस मार्च दो हज़ार नौ तक सूबे में रुपए तेरह हजार तीन सौ अट्ठाईस दशमलव सात नौ करोड़ खर्च किए जा चुके थे, ठीक है, ये खर्च किया जा चुके थे किस पे, सर्व शिक्षा अभियान। अगला हमारा हो जाएगा यहाँ पर दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया है कि भारत एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र की घोषणा का उल्लेख कहाँ है या कहाँ पर है, तो संविधान के बयालीस यानी बयालीसवें संशोधन में दिया गया है ये क्या, पंथ निरपेक्ष राष्ट्र। अगला हो जाएगा हमारा तेरह नंबर दोस्तों, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन बनता है, दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया, समवर्ती सूची में दिए गए विषयों पर नीति एवं कानून बनाने का अधिकार किस सरकार को है। तो उत्तर प्रदेश, यानी यहाँ पर दोस्तों केंद्र और राज्य सरकार, अगर उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश और केंद्र सरकार दोनों मिलकर करेंगे, केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिलकर करेंगी। अगला हमारा हो जाएगा फोर्टीन नंबर हो जाएगा कि भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की उन्नति में मुख्य कठिनाई क्या है, दो हज़ार उन्नीस में पूछा भी गया। तो मुख्य कठिनाई क्या हो जाएगी, पहली मुख्य कठिनाई हो जाएगी कि सुविधाओं की सार्वभौमिकता का अभाव, दूसरा हो जाएगा यहाँ पर नामांकन की सार्वभौमिकता का अभाव, तीसरा हो जाएगा शिक्षा को बीच में छोड़ने की सार्वभौमिकता, ठीक है।
तो ये हो जाएंगे साथियों इसके तीन मुख्य कठिनाई। अगला हमारा यहाँ पर प्रश्न बनता है पंद्रह नंबर, जबरदस्त क्वेश्चन बनता है कि स्वतंत्रता के भा स्वतंत्रता के समय भारत में साक्षरता कितने प्रतिशत थी? तो ये दोस्तों आपका बहुविकल्पी में भी क्वेश्चन आया था, ठीक है ना, बहुविकल्पी में क्वेश्चन आया था आपका चौदह प्रतिशत, जो कि बाद में बढ़ के कितने हो गए, चौहत्तर हो गई थी। अगला हमारा प्रश्न बनता है कि लॉर्ड मैकाले ने अपना विवरण पत्र में भारत में शिक्षा का उद्देश्य बताया, दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया। तो लॉर्ड मैकाले ने अपना विवरण पत्र में भारत में शिक्षा का उद्देश्य बताया कि अंग्रेजी शिक्षा के माध्यम से यूरोपीय आवश्यक सुविधाओं को सुलभ कराना। अगला हो जाएगा हमारा सत्रह नंबर प्रश्न बनता है, दो हज़ार उन्नीस में पूछा भी गया है कि शिक्षा के सार्वभौमिकरण से क्या आशय है? तो शिक्षा का सार्वभौमिकरण या लोकव्यापीकरण या सार्वभौमिकरण का शाब्दिक अर्थ है शिक्षा का किसी निश्चित स्तर तक सभी लोगों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क रूप से उपलब्ध होना। अगला यहाँ पर प्रश्न अठारह नंबर बनता है कि बाल अधिकारों की घोषणा कब और किसके द्वारा की गई, दो हज़ार उन्नीस में पूछा भी गया है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने बालकों के अधिकारों की घोषणा बीस नवंबर सन उन्नीस सौ नवासी को की थी और इस घोषणा का मूल उद्देश्य विश्व के समस्त बालकों हेतु मूलभूत मानवीय मानवीय अधिकारों को सुनिश्चित करना था। उन्नीस नंबर हमारा हो जाएगा कि प्राथमिक शिक्षा के प्रमुख समस्याओं का उल्लेख कीजिए, दो हज़ार सत्रह में पूछा भी गया है। तो प्राथमिक शिक्षा की प्रमुख समस्याएं निम्नलिखित हैं। पहली समस्या का हो जाएगी यहाँ पर कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा का महंगी होना, दूसरा हो जाएगा कि स्कूलों की अनुपलब्धता, उद्देश्यों की अस्पष्टता, दोषपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया और अप्रशिक्षित एवं स्नेहविहीन अध्यापक। छठा नंबर हो जाएगा अनुसंधान अनु अनुसंधान व नवाचारों की कमी इत्यादि। अगला यहाँ पर प्रश्न बनता है बीस नंबर, जबरदस्त क्वेश्चन यहाँ पर दो हज़ार सत्रह में पूछा भी गया है कि प्राथमिक विद्यालयों में विद्यालय प्रबंध समिति के गठन एवं कार्यों का वर्णन कीजिए। तो कार्य पहला हो जाएगा यहाँ पर कि विद्यालय के आस पड़ोस में रहने वाली जनता को बाल अधिकारों की समस्या एवं रचनात्मक तरीकों से जानकारी देना। उसके बाद हो जाएगा कि समिति विद्यालय में नियुक्त अध्यापकों के विद्यालय में उपस्थित होने की नियमितता एवं समय पालन, माता पिता के साथ नियमित बैठक करना, बालक के बारे में जानकारी देना। तीसरा नंबर हो जाएगा यहाँ पर कि विद्यालय के आस पड़ोस में छह से चौदह वर्ष तक के सभी बालकों के विद्यालय में नामांकन तथा उनकी सतत उपस्थिति सुनिश्चित सुनिश्चित करना। अगला इक्कीस नंबर हो जाएगा कि संविधान के अनुच्छेद इक्कीस का एक भाग के थर्ड के अंतर्गत मूल अधिकारों में क्या निहित है, दो हज़ार उन्नीस में पूछा भी गया साथियों, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा अनुज के अनुच्छेद इक्कीस का ए के भाग के थर्ड के अंतर्गत मूल अधिकार में निम्न बातें निहित है। पहले यहाँ पर क्या क्या निहित है, यहाँ पर हो जाएगा कि राज्य को छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध करानी होगी। बाईस नंबर यहाँ पर प्रश्न बनता है हमारा कि बाल अधिकार, जी हाँ साथियों बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है कि बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम के अंतर्गत निजी ट्यूशन की छूट प्राप्त है, दो हज़ार उन्नीस में पूछा भी गया तो नहीं, ठीक है ना, मतलब इसकी छूट जो है निजी ट्यूशन की छूट नहीं प्राप्त है। अगला हो जाएगा यहाँ पर हमारा कि कलकत्ता मदरसा की स्थापना कब और किसने की, दो हज़ार उन्नीस में पूछा भी गया। तो कलकत्ता मदरसा की स्थापना सन सत्रह सौ इक्यासी में प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग ने की। और मिशन स्कूल मिशन मिशन स्कूलों की चार प्रमुख या चार विशेषताएं लिखी दो हज़ार उन्नीस में यह भी पूछा गया। तो पहली विशेषता हो जाएगी कक्षा शिक्षण प्रणाली प्रारंभ करने का श्रेय इन्हीं को जाता है। आधुनिक शिक्षण विधियों का प्रयोग किया जाता है। प्राथमिक स्कूलों में शिक्षा का माध्यम भारतीय भाषाएं थी और इन स्कूलों में ईसाई धर्म की शिक्षा अनिवार्य रूप से दी जाती थी। ठीक है, अगले यहाँ पर फोर्थ नंबर हो जाएगा हमारा कि बनारस संस्कृत कॉलेज कब और किसके द्वारा प्रारंभ हुआ। तो सन उन्नीस सॉरी सन सत्रह सौ इक्यानवे में जोनायल डंकन के प्रयासों से बनारस संस्कृत कॉलेज प्रारंभ हुआ। अगला हो जाएगा पांच नंबर की कलकत्ता मदरसा की स्थापना का उद्देश्य क्या था, दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। तो कलकत्ता मदरसे की स्थापना का मुख्य उद्देश्य इस्लाम धर्म तथा मुस्लिम कानूनों की शिक्षा देकर अंग्रेज न्यायाधीशों के लिए मुस्लिम सलाहकार तैयार करना था। छठा नंबर हो जाएगा यहाँ पर कि बनारस संस्कृत विद्यालय की स्थापना का उद्देश्य क्या था, दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया है। तो बनारस संस्कृत विद्यालय की स्थापना का उद्देश्य मनुस्मृति पर आधारित हिंदू कानूनों की शिक्षा देकर अंग्रेज न्यायाधीशों के हिंदू सलाहकार तैयार करना था। अगला यहाँ पर प्रश्न हमारा बनता है सात नंबर बनता है कि पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसकी सहायता से कब हुई। तो सन अठारह सौ इक्कीस में पूना के रेजिमेंट एल्फिंस्टन ने पेशवा के दक्षिण कोष की सहायता से पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना की। नेक्स्ट हमारा प्रश्न बनता है कि राधा कृष्णन आयोग की नियुक्ति कब हुई। तो राधा कृष्णन आयोग की नियुक्ति चार नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस में की गई। अगला नौ नंबर बनता है हमारा कि प्राथमिक शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे तथा इनकी नियुक्ति कब हुई। तो प्राथमिक शिक्षा आयोग के अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर थे। काफी बार आपको बहुविकल्प में बताया गया ये क्वेश्चन। इस कारण इस आयोग को मुदालियर आयोग कहते थे और इसकी नियुक्ति तेईस सितंबर उन्नीस सौ बावन को हुई थी। अगला यहाँ पर हमारा प्रश्न बनता है दस नंबर के ईस्ट इंडिया कंपनी के आज्ञा पत्र का पुनरावर्तन किसके द्वारा किया गया था, दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया है। तो कंपनी के आज्ञा पत्र बीस वर्ष के पश्चात ब्रिटिश पार्लियामेंट द्वारा पुनरावर्तन किया जाता था और इस इस उद्देश्य के अठारह सौ तेरह के आज्ञा पत्र को पार्लियामेंट के समक्ष प्रस्तुत किया गया था और इस आज्ञा पत्र ने प्राच्य पाश्चात्य विवाद को जन्म दिया। अगला यहाँ पर साथियों हमारा जो प्रश्न बनता है जबरदस्त क्वेश्चन ये भी दिया गया है कि विद्यालय विकास योजना क्या है। ठीक है ना, विद्यालय विकास योजना क्या है। तो विद्यालय विकास योजना वर्तमान स्थिति के सापेक्ष विद्यालय की कार्य प्रणाली में सुधार ला, सुधार लाने की एक योजना। अगला हमारा प्रश्न बनता है कि मीना मंच का गठन क्यों किया गया है। तो उत्तर में हो जाएगा उत्तर प, उत्तर प्रदेश राज्य परियोजना परिषद द्वारा प्रदेश में बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक जनपद में उच्च प्राथमिक स्तर पर मीना मंच का गठन किया गया है। अगला हो जाएगा यहाँ पर इस गठन का इस गठन N B E G E L ठीक है ना, यानी national programme of education for girls at elementary level के अंतर्गत हुआ था। इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, अगर लिखने को आता है तो निश्चित रूप से आप लिख सकते हो। अगला यहाँ पर हमारा क्वेश्चन बनता है कि मीना मंच के उद्देश्य लिखे। तो मीना मंच के उद्देश्य जो है, पहला उद्देश्य हो जाएगा कि बालकों की सॉरी बालिकाओं की अभिव्यक्ति क्षमता, नेतृत्व तथा सहयोग की भावना का विकास। तीसरा हो जाएगा बालिकाओं को शिक्षा से जोड़ना। चौथा हो जाएगा रचनात्मक लेखन और चिंतन की आदत। पांचवा विभिन्न जीवन कौशलों का विकास। छठा बाल एवं महिला अधिकारों का ज्ञान। सातवां नंबर हो जाएगा बाल विवाह की रोकथाम। आठवां हो जाएगा बचत हेतु प्रोत्साहन। नेक्स्ट हमारा बनता है यहाँ पर कि अभिभावक शिक्षक संघ की बैठक कब होनी आवश्यक है? तो प्रत्येक माह में शनिवार या रविवार को। अगला यहाँ पर प्रश्न हमारा बनता है कि जेंडर संवेदीकरण से क्या आशय है? तो हम अपनी रूढ़िवादी सोच को नहीं बदल पाए। परिवार में बालक को अधिक महत्व दिया जाता है, बालिकाओं की अपेक्षा बालिकाओं की अपेक्षा बालक की पढ़ाई खान पान पर विशेष ध्यान दिया जाता है और यही जेंडर संवेदीकरण है, ठीक है ना, यही जेंडर संवेदीकरण है। अगला हो जाएगा हमारा कि लिंग भेद के मुख्य कारण लिखिए। जी हाँ साथियों, लिंग भेद के मुख्य कारण कौन कौन से हो जाएंगे, यानी इसमें पहला कारण हो जाएगा हमारा कि बालिकाओं को वंश का वाहक न समझना, छोटी उम्र में विवाह और घरेलू कार्यों की जिम्मेदारी, छोटे घरों या छोटे बच्चों की घर में देखभाल, अभिभावकों की आर्थिक तंगी, बालिकाओं के लिए उदासीन एवं उपेक्षा, ठीक है ना, ये हो जाएंगे इसके प्रमुख कारण लिंग भेद के। अगला हो जाएगा हमारा कि विद्यालय अभिलेखों का मुख्य या महत्व क्या है? तो अभिलेखों के आधार पर ही विभाग द्वारा मांगी गई सूचनाओं को भेजा जाता है। अभिलेखों के माध्यम से योजनाओं की प्रगति आख्या प्रस्तुत की जाती है, भावी योजनाओं के निर्माण में सहायक। अगला हमारा प्रश्न यहाँ पर बनता है कि श्री एन जनार्दन रेड्डी ने अपनी रिपोर्ट कब पेश की? तो उन्नीस सौ छियासी में उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति की समीक्षा के लिए गठित समिति के अध्यक्ष आंध्र प्रदेश की तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री एन जनार्दन रेड्डी की अध्यक्षता में बाईस जनवरी उन्नीस सौ बानवे को समिति ने अपनी रिपोर्ट पेश की। अगला यहाँ पर प्रश्न बनता है कि हंटर कमीशन को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो हंटर कमीशन को भारतीय शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन आप सभी के लिए एक जगह पर आपके बहुत जबरदस्त क्वेश्चन यहाँ पर है दोस्तों, तो क्वेश्चनों को आप लोग आराम से जरूर जरूर पढ़िएगा, लास्ट तक देखिएगा, आपके बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। अगले यहाँ पर हमारा प्रश्न जो बनता है, जबरदस्त क्वेश्चन बनता है कि उच्च प्राथमिक विद्यालय में मिड डे मील कब प्रारंभ हुआ? तो सन दो हज़ार सात में प्रारंभ हुआ था, ठीक है ना, काफी बार ये बहुविकल्पी में क्वेश्चन आया हुआ है। अगला यहाँ पर प्रश्न बनता है कि सर्व शिक्षा अभियान संचालित किए जाने के उद्देश्य हैं। सर्व शिक्षा अभियान संचालित किए जाने के उद्देश्य हैं, पहला हो जाएगा कि वर्ष दो हज़ार तीन तक प्राथमिक विद्यालयों, शिक्षा गारंटी केंद्रों, वैकल्पिक और विद्यालय शिविरों में सभी बच्चों को प्रवेश करना। दूसरा हो जाएगा सन दो हज़ार सात तक सभी बच्चों कक्षा पाँच तक की प्राथमिक शिक्षा पूरी कर लेना या कर ले। सन सन दो हज़ार दस तक सभी बच्चों कक्षा आठ तक की शिक्षा पूर्ण कर ले। अगला हमारा प्रश्न बनता है यहाँ पर कि सर्व शिक्षा अभियान का प्रमुख लक्ष्य था, तो सभी बच्चे दो हज़ार पाँच तक स्कूल शिक्षा गारंटी केंद्र, वैकल्पिक विद्यालयों में दाखिला, स्कूलों में वापस लौटे शिविर, बैक टू स्कूल कैंप में हो। अगला हो जाएगा कि अपव्यय का अर्थ बताइए। तो अपव्यय का अर्थ, अपव्यय का शाब्दिक अर्थ है व्यर्थता अथवा फिजूल खर्ची, यानी शिक्षा में अपव्यय का प्रयोग इसी अर्थ में किया जाता है जब कोई बालक किसी कक्षा या पाठ्यक्रम में दाखिला विद्यालय के लेने के पश्चात उसे पूरा किए बिना बीच में छोड़ देता है तो उसे अपव्यय कहते हैं। क्या कहते हैं? अपव्यय कहते हैं। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा अवरोधन क्या है या अवरोधन का अर्थ बताइए। तो अवरोधन का अर्थ हो जाएगा, अवरोधन का शाब्दिक अर्थ है अवरोध अथवा रुकावट आ जाना। इसे इस प्रकार भी परिभाषित किया जा सकता है कि जब कोई बालक एक निश्चित समय में पाठ्यक्रम को उसे अधिक समय में पूरा करता है तो उसे अवरोधन कहा जाता है। छात्र के अध्ययन क्रम में रुकावट आ जाती है। भारत में इस ओर हींग कमेटी ने सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनतीस में हमारा ध्यान आकर्षित किया है। हींग कमेटी के अनुसार अवरोधन से हमारा तात्पर्य किसी बच्चे का निम्न कक्षा में एक से अधिक वर्ष तक रोके जाने से है। अगला हो जाएगा हमारा कि निम्न में योजनाओं के पूरे नाम बताइए। तो यहाँ पर आपको B O S P S O P T D P E P और N P E G E L, अभी N P E G E L आपको ऊपर बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ओ पी ओ बी का मतलब हो जाएगा ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड और एस ओ पी टी का special orientation programme of teacher, D P E P का डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम और N P E G E L national programme of education for girls at elementary level, ये हो जाएगा इसका पूरा नाम। अगला हमारा प्रश्न बनता है यहाँ पर कि समवर्ती सूची में दिए गए विषयों दिए गए विषयों पर नीति एवं कानून बनाने का अधिकार किस सरकार को है? दो हज़ार सोलह में पूछा गया, तो केंद्र एवं राज्य सरकार दोनों को है। अगला हो जाएगा यहाँ पर कि भारत के एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र की घोषणा का उल्लेख कहाँ पर है? दो हज़ार सोलह में पूछा गया, संविधान के बयालीसवें संशोधन में है। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा कि ईस्ट इंडिया ईस्ट इंडिया के आज्ञा पत्र का पुनरावर्तन किसके द्वारा किया जाता था? दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया, तो कंपनी के आज्ञा पत्र बीस वर्ष के पश्चात ब्रिटिश पार्लियामेंट द्वारा पुनरावर्तन का पुनरावर्तन किया जाता था। अगला हो जाएगा हमारा कि मैकाले, जी हाँ, मैकाले शिक्षा द्वारा भारत में किस प्रकार का वर्ग तैयार करना चाहता था? दो हज़ार सोलह में पूछा गया, तो मैकाले ने अपने विवरण पत्र में लिखा था कि हमें भारत में एक ऐसा वर्ग बनाना चाहिए जो रक्त और वर्ण जो रक्त और वर्ण में भारतीय किंतु रुचियों, नैतिक आदर्शों और बुद्धि में अंग्रेज हो। इस बात से यही स्पष्ट होता है कि मैकाले भारत में एक ऐसा वर्ग, बाबू वर्ग जिसे कहते हैं, उत्पन्न करना चाहता था जो पाश्चात्य सभ्यता का उपासक और ब्रिटिश शासक का भक्त बनकर अंग्रेजी राज्य की जड़ें मजबूत करने में सरकारी मदद कर सके। अगला हो जाएगा यहाँ पर कि वुड के आदेश पत्र में शिक्षा का माध्यम क्या निर्धारित किया था या किया गया था, दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया है। तो अंग्रेजी तथा भारतीय भाषाएं, ठीक है, कब किया था? अंग्रेजी तथा भारतीय भाषाएं। अगला हो जाएगा हमारा यशपाल समिति की अध्यक्षता में गठित समिति का उद्देश्य क्या था, दो हज़ार सोलह में पूछा गया है कि तो अधिकतम की गुणवत्ता में सुधार करने हेतु करते हुए सभी स्तरों के स्कूली छात्रों, विशेषकर छोटे बच्चों, पढ़ाई के कम बोझ को कम करने के उपायों के बारे में सलाह देना। अगला हो जाएगा हमारा कि ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के विद्यालयों में कौन सी सुविधाएं प्रदान की गई, दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया है। तो कौन सी सुविधा यहाँ पर आप देख सकते हैं। पहली जो सुविधा होगी वो हो जाएगी शिक्षक उपकरण, यानी कि पाठ्यक्रम, शिक्षक संदर्भिका, पाठ्य पुस्तक। दूसरा हो जाएगा कक्षा शिक्षण सामग्री, जो कि आपका ग्लोब, मानचित्र, चार्ट, ये सब इसमें आ जाता है। खेल सामग्री, उसके बाद विज्ञान किट, लघु यंत्र किट जैसे हम पेंच, प्लास, ये इसमें सब ये आ जाता है। और इसमें आ जाता है श्रव्य उपकरण, रेडियो, उसके बाद पुस्तकालय है तो पुस्तकें, उसके बाद विद्यालय घंटी, संगीत उपकरण, ढोलक, तबला, हारमोनियम, ये सब आ जाता है। उसके बाद शिक्षक के पास आकस्मिक खर्च हेतु धन, कक्षा कक्षा, उसके बाद यहाँ पर शौचालय, चटाई, उसके बाद कुर्सी शिक्षकों के लिए, उसके बाद ब्लैक बोर्ड। उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा कि पी मोस्ट का पूरा नाम लिखिए, ठीक है ना, पी मोस्ट का अंग्रेजी में नाम लिखिए, दो हज़ार सोलह में पूछा गया। Programme of mass orientation of for school teachers, ये हो जाएगा पी मोस्ट का पूरा नाम। अगला यहाँ पर प्रश्न बनता है कि प्रथम चरण में डी पी ई पी देश के किन राज्यों में लागू की गई, दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। तो सात राज्यों में बयालीस जनपदों में प्रथम चरण में चयनित सात राज्य मध्य प्रदेश, असम, हरियाणा, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु एवं केरल। अगला यहाँ पर प्रश्न हो जाएगा कि ड्रॉप आउट के संदर्भ में डी पी ई पी का उद, क्या उद्देश्य था, दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया। तो ड्रॉप आउट की दर को दस प्रतिशत तक कम करना तथा धारण क्षमता को नब्बे प्रतिशत तक बढ़ाना। उसके बाद ई सी सी ई शब्द का शब्द संक्षेप का अंग्रेजी में पूरा नाम लिखे तो early childhood care and education, दो हज़ार सोलह में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। अगला यहाँ पर प्रश्न हो जाएगा कि प्रथम चरण में मध्याह्न भोजन योजना प्र, प्रदेश के कितने जनपदों एवं कितने विकास खंडों में लागू की गई, दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया। तो अड़तीस जिलों में दो सौ अड़तालीस विकास विकास खंडों में संचालित की गई। अगला हो जाएगा कि N C E R T के प्रमुख कार्य बताइए, तो अनुसंधान एवं नवाचार एन सी ई आर टी का पहला कार्य हो जाएगा। दूसरा हो जाएगा आदर्श पाठ्यक्रम, तीसरा राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान, उसके बाद अध्यापक शिक्षा और विशेष शिक्षा और विस्तार सेवा। अगला यहाँ पर प्रश्न हमारा बनता है कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय विद्यालय की स्थापना कब हुई, दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। तो बीस सितंबर सन उन्नीस सौ पचासी को हुई थी। कब हुई थी? बीस सितंबर उन्नीस सौ पचासी को। अगला और लास्ट क्वेश्चन आपका बनता है कि कलकत्ता मदरसा एवं बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना किस उद्देश्य से की गई थी, दो हज़ार सोलह में पूछा भी गया। तो कलकत्ता मदरसे की स्थापना का मुख्य उद्देश्य इस्लाम धर्म तथा मुस्लिम कानूनों की शिक्षा देकर अंग्रेज न्यायाधीशों के लिए मुस्लिम सलाहकार तैयार करना था। उसके बाद बनारस संस्कृत विद्यालय की स्थापना का उद्देश्य मनुस्मृति पर आधारित हिंदू कानूनों की शिक्षा देकर अंग्रेज न्यायाधीशों की हिंदू सलाहकार तैयार करना था। तो दोस्तों ये थे आप सभी के very very most important question. Video को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अभी भी टाइम है, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।